लेसन नंबर वन वाटर को हम पूरा पढ़ चुके थे। इसके तीनों वीडियो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाकर वीडियो लिस्ट में देख सकते हैं और आज के शॉर्ट वीडियो के माध्यम से मैं इसका हिंदी सारांश लेकर के आया हूँ। लेसन वाटर एक निबंध है जिसे प्रोफेसर C.V. Raman ने लिखा है। इस पाठ में जल को साधारण एवं असाधारण दोनों ही द्रव के रूप में बताया गया है एवं जल को जीवन का आधार के रूप में प्रस्तुत कर इसके संग्रहण, संरक्षण एवं समुचित उपयोग पर बल दिया गया है। पाठ के प्रारंभ में बताया गया है कि जीवन का सच्चा अमृत अमरता प्रदान करने वाला वह दिव्य काल्पनिक अमृत नहीं है जिसकी तलाश मानव युगों से कर रहा है, बल्कि जीवन का सच्चा अमृत साधारण जल है जो सभी लिक्विड्स में सबसे ज़्यादा कॉमन है और सुलभता से प्राप्त होने वाला है, क्योंकि वो हमारे सबसे ज़्यादा नज़दीक है। इस प्रकार जल को जीवन का सच्चा अमृत बताया गया है। राइटर एक ऐसी रेखा का जिक्र करते हैं जो कि लिबियन डेजर्ट को मिस्र में नाइल वैली से पृथक करती है। इस पृथक करने वाली रेखा के एक ओर भयंकर मरुस्थल था जहां पर ना जीवन था और ना ही वनस्पति थी, और दूसरी ओर सर्वाधिक उपजाऊ वाला सघन आबादी वाला क्षेत्र था जो जीवन एवं वनस्पति से परिपूर्ण था। यह अद्भुत अंतर नाइल रिवर के जल के कारण हुआ था और मिस्र के निर्माण में इसकी नदी की भूमिका सर्वोपरि रही। जल जिसका कि हम अपने दिन प्रतिदिन के उपयोग में कोई महत्व नहीं समझते हैं, इसी जल ने पृथ्वी के इतिहास की दिशा को आकार देने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और इस प्लेनेट पर हम सभी के जीवन रूपी नाटक में यह निरंतर सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। इसलिए जल को इस पाठ में मोस्ट पोटेंट, सर्वशक्तिशाली और अद्भुत वस्तु कहा गया है। जल को ग्रामीण क्षेत्रों के सौंदर्य में वृद्धि करने वाला बताया गया है कि चट्टानों से रिसकर बहती छोटी सी जलधारा हो या छोटे-छोटे तालाब हों जहां शाम होते ही पशु अपनी प्यास बुझाने आते हैं। इस प्रकार जल ग्रामीण क्षेत्रों की सुंदरता में वृद्धि करता है। साउथ इंडिया में वर्षा जल से भरने वाले तालाबों के बारे में बताया गया है कि वो छिछले हैं, परंतु ऐसा कम प्रतीत होता है और मैसूर में इन्हीं तालाबों के अंदर अधिकांश चावल उगाया जाता है। इन्हीं तालाबों के पास आकर सूर्योदय व सूर्यास्त का दृश्य देखना बहुत मनमोहक लगता है, परंतु अत्यंत खेद का विषय है कि इन तालाबों के रख-रखाव पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है।
इस पाठ में जल की तुलना एक चेहरे पर आँखों से की गई है। जल की शक्ति के बारे में बताया गया है कि वह अपने साथ सिल्ट और हैवी पार्टिकल्स को दूर तक बहाकर ले जा सकता है। जल प्रवाह की विनाशकारी भूमिका के बारे में बताया गया है कि इसे यदि रोका नहीं गया तो यह अपने साथ जो संपूर्ण कृषि का आधार है, मिट्टी, उसको बहा करके ले जाएगा। भारत के विभिन्न भागों में मृदा अपरदन की समस्या को बहुत गंभीर समस्या बताया गया है। यह चरणबद्ध तरीके से होता है, जिसका प्रारंभ में पता भी नहीं लगता है और बाद में डीप गुलीज और रेवेनीज के कारण कृषि करना असंभव हो जाता है। अत्यधिक वर्षा होने के कारण अधिशेष जल बह जाता है और यह मृदा अपरदन का प्रमुख कारण है। जल के बहाव को शीघ्र रोकना हमारा उद्देश्य होना चाहिए, क्योंकि यदि इसे रोका नहीं गया तो यह विनाशकारी शक्ति ग्रहण कर लेगा। Terracing of the land, construction of bunds, practice of contour cultivation and appropriate plantation सुझाए गए उपायों में से एक हैं। इस पाठ में जल को जीवन का आधार बताया गया है और इसके बिना कोई भी फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी संभव नहीं है और भारतीय कृषि पूर्ण रूप से मौसमी वर्षा पर निर्भर है और यह मौसमी वर्षा अनियमित व अपर्याप्त है, इसलिए जल का कलेक्शन, संग्रहण, कंजर्वेशन, संरक्षण और अप्रोप्रिएट यूज़, समुचित उपयोग परम आवश्यक है। Systematic planting of suitable trees यानी उपयुक्त वृक्षों के व्यवस्थित रोपण द्वारा सिविलाइज्ड फॉरेस्ट्स, सभ्य जंगलों के बारे में बताया गया है कि वे समृद्धि के स्रोत सिद्ध होंगे। लेसन में बताया गया है कि आंतरिक जलमार्ग की घोर उपेक्षा कर हम सिर्फ रेल व सड़क निर्माण की बात करते हैं, अतः आंतरिक जलमार्गों की ओर ध्यान देने की बात कही गई है। वाटर सप्लाई यानी जलापूर्ति पर नियंत्रण रखकर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, जल विद्युत के विकास की संभावना बताई गई है। और पाठ के अंत में जल को कॉमन लिक्विड के साथ साथ इसकी अमेजिंग प्रॉपर्टीज़ के कारण इसे अनूठा द्रव्य भी बताया गया है एवं इसका अनुसंधान कभी भी समाप्त ना होने वाला विषय है। Thank you very much for watching this video and must watch all the three videos of this chapter.